तो हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का अपना इस YouTube channel GNV study center में दोस्तों, और मैं हूं पप्पू पहाड़ी यादव। आज की इस वीडियो में आप लोग के लिए आयु संबंधी जो क्वेश्चन होता है उसको लेकर आए हैं। पार्ट फोर का वीडियो है। इससे पहले part one, part two, part three का वीडियो आयु संबंधी जो है उसको दे चुके हैं आप लोग के लिए, और उसका लिंक इस पार्ट फोर के वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक नीचे हम दे दिए हैं। आप लोग आसानी से part one, part two, part three का वीडियो देख लीजिएगा तो डाउट क्लियर हो जाएगा। आयु संबंधी जो क्वेश्चन होता है उसको हम जीरो से चालू किए हैं और एकदम हाई लेवल का जो क्वेश्चन बड़ा से बड़ा आता है सबको रखे हैं। इसके बाद भी और पार्ट तीन गो पार्ट बचा है, वो वो भी part five, part six, part seven जो भी है उसको आप लोग के सामने हम रखेंगे और देंगे। बस आप लोग को क्या करना है, अभी तक जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जो नया व्यूवर्स लोग हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि ये आसानी से आप लोग के पास वीडियो जो हम बनाते हैं, लेटेस्ट वीडियो, धांसू वीडियो आप लोग के पास आसानी से जाते रहे। सबसे पहले इसको देखने से पहले आप अगर पार्ट टू, पार्ट थ्री का वीडियो पार्ट वन का देख लीजिएगा तो एक ही ट्रिक से हम बताए हैं। जो भी पार्ट हम लाते हैं, part three, part four, part five, हर चैप्टर का तो एक ही ट्रिक से बताते हैं और मेथड भी उसका बता देते हैं। तो कोई डाउट होगा इसके बाद भी तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स का सहारा लीजिएगा, उसमें हम सॉल्यूशन बताएंगे और कोई दिक्कत होगा तो उसका हल भी हम बताएंगे। अब बढ़ते हैं आज का जो वीडियो है इसमें का जो पहला क्वेश्चन है उसको देखेंगे। गुना गुनी वाला सवाल है। दस वर्ष पहले इतना एक बटा दो गुनी थी या दो बटा तीन गुनी थी, तो वर्तमान में कितना होगा, या पाँच वर्ष पहले कितना होगा, जो भी सवाल ऐसा आएगा अलग अलग टाइप का उस सबको इसमें रखे हैं। आप लोग को करना है क्या, किसी की गाइड करने से रास्ता तो ज़रूर मिल जाता है, लेकिन मेहनत और लक्ष्य को ढूंढना खुद ही पड़ता है। तो आप लोग को थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है। हम वीडियो कोई भी बनाते हैं तो बहुत मेहनत करके और बहुत ज़बरदस्त ट्रिक के साथ बताते हैं और मेथड भी। तो आइए चालू करते हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं बढ़िया से इसको पहले, उसके बाद सॉल्व करेंगे। विवेक की आयु उसके पिता राजेश की आयु की एक बटा तीन है। बारह वर्ष बाद बारह वर्ष बाद विवेक की आयु उसके पिता राजेश की आयु से आधी हो जाएगी, तो विवेक की पिता की वर्तमान आयु क्या है? क्वेश्चन बोल रहा है विवेक की आयु उसके पिता राजेश की आयु की क्या है, एक बटा तीन है। विवेक पहले लिख लेंगे, विवेक के बारे में बोल रहा है, इधर पिता कर देंगे। अब देखिए विवेक की आयु उसके पिता राजेश की आयु को एक बटा तीन है, एक बटा तीन दिया है तो इसको अनुपात में भी लिखा जा सकता है, एक अनुपात तीन, इसमें तो किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। पहले विवेक बोला है तो विवेक एक हो जाएगा, पहले विवेक यहाँ पर बोला है विवेक की आयु उसके पिता राजेश की आयु का एक बटा तीन है, ये पिता ये विवेक हो जाएंगे और इधर पिता, यहाँ तक तो क्लियर होना चाहिए। लिख लेंगे अनुपात, विवेक का एक है और पिता का तीन।
आप लोग को ये भी मालूम होना चाहिए कि पिता के उम्र जब भी होगा तो पुत्र से बड़ा होगा, तो इसलिए तीन हो जाएगा पिता का और विवेक का एक हो जाएगा। अब आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न यहाँ से बोल रहा है बारह वर्ष बाद, बारह वर्ष बाद विवेक की आयु उसके पिता राजेश की आयु की आयु से आधी हो जाएगी। तो हम बताए थे इसके पहले जो पार्ट वन, पार्ट थ्री और पार्ट टू का वीडियो में कि अगर पहले की बात की जाएगी, दस वर्ष पहले, पाँच वर्ष पहले, तो ये प्रेजेंट का अभी जो दिया है इस अनुपात से पहले देगा तो ऊपर की ओर चलेंगे, जितना वर्ष बोलेगा अनुपात लिखेंगे, जितना गुना गुनी होगा उसको। अगर बाद देगा कि इतना वर्ष बाद, तो इससे नीचे लिखेंगे। ये तो बताए थे part one, part two, part two और पार्ट थ्री का वीडियो में। तो बारह वर्ष बाद बाद बोल रहा है, यहाँ डाउट नहीं होना चाहिए इसलिए लिख दे रहे हैं बारह वर्ष बाद। बारह वर्ष बाद विवेक की आयु उसके पिता राजेश की आयु से आधी हो जाएगी। तो विवेक की आयु बारह वर्ष बाद पिता की आयु की आधी जब हो रही है, यानी एक बटा दो हो रही है, तो विवेक की आयु ऊपर वाला हो जाएगा एक अनुपात एक, एक बटे दो है तो एक अनुपात इसको दो भी लिख सकते हैं। तो बड़ा वाला पिता और छोटा वाला विवेक। तो बारह वर्ष बाद कितना हो जा रहा है, एक अनु आधा हो जा रहा है, तो एक अनुपात दो इसको लिख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। अब आइए यहाँ से हल होगा आपका, ये ट्रिक है, यही ट्रिक हम जो भी part one, part two, part three बनाए हैं उसमें दिए हैं आयु संबंधी क्वेश्चन में। अब यहाँ से हल होगा, हम बताए थे ये तो प्रेजेंट वाला है, वर्तमान में जो दिया है एक बटा तीन उसको मान लेंगे, और ये बाद वाला अनुपात है। अब इन दोनों में जो नीचे अनुपात रहेगा, बताए थे पहले वाले भी वीडियो में कि जो नीचे अनुपात रहेगा दोनों में, प्रेजेंट वाला या जो पहले दे देगा या बाद दे देगा, तो जो नीचे वाला रहेगा उसी का अंतर पहले लिखेंगे। तो यहाँ पर दो और एक का अंतर कितना का होगा, दो और एक में कितना का अंतर है, एक का, एक लिख लेंगे। अब क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे और डिफरेंस ले लेंगे। तो क्रॉस कीजिएगा तो तीन एकम तीन होगा और ये दो एकम दो, तीन और दो में कितना का अंतर है, एक का, तो बट्टा में डिफरेंस ले लेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करके। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आइए, जितना वर्ष बाद कहेगा या जितना वर्ष पहले, उसको क्या करेंगे, गुना कर देंगे। यहाँ पर अगर पहले भी दे देता और बाद भी दे देता तो वो वैसा भी क्वेश्चन हम हल कराए हैं आप लोग के लिए। क्या करते, जितना पहले कहेगा जितना बाद, दोनों को जोड़ करके यहाँ गुना करते थे। इसमें तो किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए। उसमें वर्तमान आयु का अनुपात गायब कर देता है, पहले का अनुपात दे देगा और बाद में दे देगा, जितना वर्ष पहले और बाद जो भी कहेगा तो उसमें क्रॉस मल्टीप्लाई करके यहाँ पर रखते थे। अभी दिया है बारह वर्ष बाद तो बारह से गुना, एक से एक ही चल जाएगा। अब ये बारह बचा, बारह। अब क्या करना है, इस बारह को आपको हमेशा गुना करना है, जो बाद वाला दिया है या पहले वाला उसमें गुना करना है, वर्तमान वाला में नहीं करना है। हम बार बार बताते हैं इस ट्रिक में। तो इधर कीजिएगा, पूछ रहा है बारह वर्ष बाद विवेक की आयु पिता की आयु राजेश की एक बटा दो माने आधी हो जाएगी। तो बोल रहा है विवेक की पिता की आयु क्या होगी, तो ये पिता का अनुपात है बारह वर्ष बाद, बारह से इसमें गुणा कीजिए तो बारह दूनी कितना हो जाएगा, गुणा कीजिएगा तो चौबीस। तो ये बारह वर्ष बाद का है, बारह वर्ष बाद का। प्रेजेंट में पूछा है वर्तमान में, तो वर्तमान में जाने के लिए क्या करेंगे, इसमें से बारह घटा दीजिएगा तो कितना हो जाएगा, बारह वर्ष। बस यही आपका आंसर हो जाएगा। यही ट्रिक से पूरा आयु संबंधी जो भी क्वेश्चन है उसको हम हल करते हैं और बताते हैं आप लोग को। तो अब क्या करना है, अगर आप लोग समझे नहीं होंगे तो थोड़ा सा समझ लीजिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। विवेक और पिता का आयु दिया है एक बटा तीन, विवेक की आयु पिता की आयु की कितना है, एक बटा तीन है। तो एक बटा तीन के अनुपात में एक अनुपात तीन, एक अनुपात ती-, तीन लिखते हैं विवेक और पिता। और बोल रहे हैं बारह वर्ष बाद आधी हो जाएगी, तो आधी को एक अनुपात दो लिख सकते हैं, तो ये विवेक और पिता हो गया। अब क्या करना है, नीचे वाला अनुपात का अंतर लिख लेंगे और क्रॉस मल्टीप्लाई करके अंतर बाटा में दे देंगे, जितना वर्ष बाद कहेगा या पहले उसको गुणा कर देंगे, एक से गया बारह बचा। अब इस बारह से वर्तमान वाला अनुपात में नहीं करना है, बाद में जो भी जो भी दिया रहेगा या पहले दिया रहेगा उसमें करेंगे, तो बारह दूनी चौबीस आ गया। तो ये बारह वर्ष बाद का अनुपात है, एक बटा दो हो रहा है। तो बारह घटा लेंगे, प्रेजेंट में जाने के लिए बाद का है, तो प्रेजेंट में जाने के लिए घटाएंगे, बारह वर्ष अभी जितना होगा उसको ना लेंगे, तो ये बारह वर्ष बाद का है, पहले ही ऐड आ गया है, तो बारह घटा लेंगे तो बारह वर्ष आ गया, पिता की बारह वर्ष आ गया। तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखेंगे इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे। अब क्वेश्चन को देखेंगे, दूसरा दूसरा क्वेश्चन है, टाइप इसमें थोड़ा सा चेंज है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अलग अलग क्वेश्चन हम बोले ही हैं कि इस वीडियो में लाए हैं, बस इस टाइप का जो भी क्वेश्चन आएगा तो आपको बनाना है एग्जाम में या टेस्ट सीरीज में या कोई भी बुक से बनाना है। बस हम टाइप अलग अलग लाए हैं, उसको देखना है। बोल रहा है कि रवि तथा मोहन की आयु का अंतर कितना दिया है, अठारह वर्ष दिया है। छः वर्ष पहले रवि की आयु मोहन की आयु से तिगुनी थी, तो दोनों की वर्तमान आयु क्या होगी। यहाँ पर बोल रहा है कि रवि तथा मोहन की आयु में अंतर कितना का है, अंतर दिया है, अंतर अठारह का दिया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अंतर कितना का है, अठारह वर्ष का है। थोड़ा सा इसको पहले लिख देते हैं, अठारह वर्ष का अंतर है। बोल रहा है उसके बाद कि छः वर्ष पहले रवि की आयु मोहन की आयु से तिगुनी थी। रवि और मोहन, तो और थोड़ा सा नीचे लिख देते हैं, रवि और मोहन। छः वर्ष पहले, अभी मान लीजिए अभी मालूम नहीं है रवि और मोहन की आयु का अनुपात कितना है, तो छः वर्ष पहले जब बोला है कि छः वर्ष पहले रवि, रवि की आयु मोहन की आयु से कितना हो जाएगी, तीन गुनी। तो छः वर्ष पहले वर्तमान में से छः वर्ष पहले के लिए बोले थे कि ऊपर चलना है, छः वर्ष पहले बोलेगा, छः वर्ष पहले, तो क्या करेंगे, अभी रवि और मोहन है, रवि मोहन की वर्तमान आयु नहीं मालूम है, छः वर्ष पहले बोला है रवि हो जाएगा मोहन की आयु से तिगुनी, तो रवि हो जाएगा तीन गुनी मोहन की आयु से, तो मान लीजिए कि मोहन एक है छः वर्ष पहले, तो रवि कितना हो जाएगा तीन, इससे तीन गुनी। अच्छा, छः वर्ष पहले के लिए वर्तमान से ऊपर चलेंगे, ये वर्तमान का है, अनुपात कुछ नहीं दिया है, तो पहले के कहेगा ऊपर, बाद के कहेगा नीचे। छः वर्ष पहले रवि तीन गुना हो जा रहा है मोहन से, यहाँ तक तो किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए। इनका अंतर कितना दिया है, उम्र का अंतर, आयु का अंतर कितना दिया है रवि या मोहन का, अठारह वर्ष। अब आपको क्या करना है, इसमें दो गो अनुपात नहीं दिया है, नहीं तो नीचे वाला के डिफरेंस लेते। इनका दोनों का देख लेना है कि छः वर्ष पहले में अनुपात का रवि और मोहन में कितना का अंतर है, तो तीन और दो में कि तीन और एक में कितना का अंतर है, दो के अंतर है। ये भी उम्र है छः वर्ष पहले का मोहन का, और ये रवि का है छः वर्ष पहले का, तो इन दोनों में कितना का अंतर है, दो वर्ष का। जब दो वर्ष का अंतर है अनुपात वाला एज में, और रियल में बोल रहा है कि अंतर कितना का है अठारह, इस दो से इस अठारह को जब हटाइएगा कटाइएगा तो कितना आएगा, नौ दूनी अठारह, एक पर कितना आ गया अठारह। अब आपको क्या करना है, इस नौ से यहाँ पर गुणा करना है, तो जिसका पूछेगा यहाँ से निकल जाएगा। अगर मोहन का पूछा जाए तो नौ हो जाएगा, और अगर रवि के पूछा जाएगा तो कितना हो जाएगा सत्ताईस। तो ये निकल कर आ गया छः वर्ष पहले का सत्ताईस वर्ष रवि और मोहन कितना है नौ वर्ष। अब आपको क्या करना है, वर्तमान में पूछ रहा है, वर्तमान में आयु दोनों की क्या होगी। छः वर्ष पहले रवि अगर सत्ताईस साल का होगा तो वर्तमान में कितना होगा, इसमें छः ऐड कर दीजिएगा, तैंतीस में छः, सत्ताईस में छः, तो सत्ताईस में छः ऐड करना है तो तैंतीस आ जाएगा, तैंतीस वर्ष। और रवि में की मोहन में कीजिएगा तो अभी नौ वर्ष का, छः साल पहले नौ वर्ष का है, तो अभी कितना हो जाएगा, तो नौ में छः आपको क्या करना है, प्लस करना है, तो ये पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह वर्ष। तो वर्तमान में दोनों का आयु क्या हो जाएगा, तैंतीस वर्ष। बस यही आपका आंसर तो हो गया, तैंतीस और पंद्रह वर्ष यही हो जाएगा। तो अगर दो गो नहीं देगा तो डिफरेंस जो दिया है एज का और अनुपात में कितना का अंतर है उसको देख निकाल लेंगे और उसे कटा करके जिसका पूछा है वो निकल जाएगा। ये पहले का आएगा, प्रेजेंट में आने के लिए इसमें जोड़ेंगे, पहले का अगर एज मालूम है तो वर्तमान में के लिए क्या करते हैं, जोड़ते हैं, और बाद दे देगा पहले का पूछेगा तो घटा लेंगे। अब आइए ये समझ गए होंगे। अब देखेंगे इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। स्क्रीनशॉट लीजिए, बढ़ते हैं, बहुत भी वी आई क्वेश्चन है, आगे बढ़। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। ये क्वेश्चन एल आई सी 2010 में पूछा था, एल आई सी 2010 में ये क्वेश्चन आया था। थोड़ा समझिएगा सही से इसको। पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। बोल रहे हैं राम का विवाह छः वर्ष पहले हुआ था, अब उसकी आयु विवाह के समय की आयु से एक सही एक बटे चार गुना है अब का आयु। अब बोल रहा है कि उसके पुत्र की आयु उसकी आयु की एक बटा दस गुनी, एक बटा दस गुना है, तो उसके पुत्र की वर्तमान आयु क्या है। यहाँ पर तीन कंडीशन दिया है या और तीन कंडीशन क्या है उसको देखते हैं। राम का विवाह छः वर्ष पहले हुआ था, अब उसकी आयु उसके विवाह के समय के आयु से एक सौ एक बटा चार गुना है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर लिखना है विवाह के समय, विवाह, विवाह के समय आयु, समझने के लिए लिख रहे हैं, विवाह के समय आयु, ठीक है। अब आयु, अब आयु लिख लेंगे, उसके बाद पुत्र की आयु, बस यही तीन कंडीशन है, पुत्र की आयु, यही आपको समझना है। तो छः वर्ष पहले विवाह हुआ था ये बोल रहा है। अब बोल रहा है कि अब उसकी आयु विवाह के समय की आयु से एक सौ एक बटा चार है, तो एक सही एक बटे चार दिया है। अब, अब विवाह के समय की आयु से अब की आयु कितना है, एक सही एक बटे चार गुना। तो इसको तोड़ेंगे तो चार एकम चार एक पाँच बटे पाँच बटे चार होगा। अब की आयु है विवाह के समय के इतने पाँच बटे चार गुना है। तो इसमें आपको ये तय करना है कि विवाह के समय के आयु कौन होगा और अभी का सम आयु कौन होगा। तो विवाह जब पहले छः वर्ष पहले की आयु से अभी की आयु इतना है, तो इसका मतलब कि छः वर्ष पहले विवाह हुआ था तो पहले कम वाला उम्र होगा अभी से, तो विवाह के समय आयु कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, और अभी कितना हो जाएगा, अब की आयु पाँच हो जाएगा। अब बोल रहा है कि उसके पुत्र की आयु उसकी आयु की एक बटा दस गुनी है। अब देखिए पुत्र की आयु उसकी आयु के एक बटा दस है, तो पुत्र की आयु एक बटा दस का मतलब जो पुत्र हो जाएगा एक और राम हो जाएगा कितना, एक बटा दस है, तो एक बटा दस जब है तो इसको एक अनुपात दस लिख सकते हैं। तो एक हो जाएगा पुत्र का और दस हो जाएगा राम का, तो एक और कितना हो गया, यहाँ पर आप अनुपात लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
और यहाँ पर भी अनुपात लगा सकते हैं। ये पहले का है, शादी के समय और अब का। अब पुत्र का हो गया एक तो पिता का हो गया राम का दस हो गया। अब आपको क्या करनी है, यहाँ पर समझ गए होंगे तो बना लेंगे। विवाह के समय वाला उम्र कम होगा और अभी जो एक सौ एक बटा चार गुना है तो इसको तोड़ने पर पाँच आ रहा है, तो इसका मतलब जो अभी हो गया पाँच। अब पुत्र की एक एक बटा दस है, पुत्र की आयु पिता की, राम की आयु का एक बटा दस है, तो एक पुत्र का हो गया पुत्र के सामने और राम का ये एक बटा दस है तो दस हो गया राम का। अब क्या करेंगे, सामने वाला जो पड़ता है यहाँ पर, यहाँ पर लिखेंगे, जो इसके बगल में ऊपर सामने वाला पड़ता है उसी को लिख लेंगे, तो पाँच है। अब यहाँ पर नीचे, नीचे क्या करेंगे, तो नीचे इस लाइन वाला जो सामने पड़ेगा उसी अंक को लिख लेते हैं। ये हम अनुपात समानुपात का जो चैप्टर पढ़ाए थे उस समय बताए थे आप लोग को कि इस तरह जो खाली अनुपात रहेगा अंक तो सामने वाले रख देते हैं उसके ठीक सामने वाला अंक को। अब आइए, अब क्या करेंगे, इसका गुना करेंगे तो ये पाँच हो जाएगा और ये दस पचे कितना हो जाएगा पचास, और ये दस चौका कितना हो जाएगा चालीस। देखिए सब कट रहा है, ये पाँच से कट रहा है, पाँच एकम पाँच, पाँच दस पचास और पाँच अठे चालीस। अब आइए, अब क्या करना है, तो पुत्र की वर्तमान आयु पूछ रहा है क्या होगा। पुत्र की वर्तमान आयु छः वर्ष पहले हुआ था राम का विवाह, कितना वर्ष पहले, छः वर्ष पहले हुआ था। अब विवाह के समय का उम्र और अब का उम्र राम का आठ और दस आया, इन दोनों में कितना का अंतर है, विवाह के समय के आयु आठ है, अब का आयु दस है, तो इन दोनों में दो, दो का डिफरेंस है। और शादी कितने वर्ष पहले हुआ था, छः वर्ष पहले, इस दो से इस छः को क्या करेंगे, कटा देंगे, तो दो तीन छः। अब क्या करेंगे, अब जिसका पूछा होगा यहाँ से निकाल लेंगे। तो पुत्र के पूछा है, पुत्र की वर्तमान आयु क्या होगा, तो इस तीन से पुत्र का एक आया है कट के, अगर तीन से गुणा कर देंगे तो तीन वर्ष आ जाएगा, तो यही क्या होगा, पुत्र की आयु हो जाएगा, पुत्र की आयु। बस हो गया, वर्तमान में ये आयु है, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद हम करते हैं कि ये, ये भी क्वेश्चन आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे, अगर नहीं समझे होंगे तो एक बार फिर से बता दे रहे हैं। छः वर्ष पहले विवाह हुआ था राम का, अब उसकी आयु विवाह के समय के आयु का कितना है, एक सौ एक बटा चार गुना, एक सौ एक बटा चार गुना तोड़िएगा तो चार एकम चार एक पाँच बटा चार हो जाएगा। तो इसका मतलब जो विवाह के समय का जो उम्र है अभी के उम्र से कम होगा, छः वर्ष पहले हुआ था तो ये चार हो गया छः वर्ष पहले का उम्र अनुपात में, और ये हो गया अब का उम्र। अब बोल रहा है पुत्र के आयु, उसकी आयु का एक बटा दस है तो पुत्र एक और दस हो जाएगा राम। अब क्या करेंगे, यहाँ पर एक और दस हो गया, यहाँ खाली था तो सामने वाला अंक को रख देते हैं, अनुपात समानुपात में पढ़ाए थे, और इसके सामने इस दस को लिख देंगे यहाँ पर। अब इसका गुना कर लेंगे, चालीस हो गया, और ये पचास हो गया और ये पाँच एक में पाँच, पाँच कॉमन है इसमें सब में, तो पाँच से कटा लेंगे, आठ हो गया, दस हो गया, एक हो गया। अब इन दोनों में विवाह का समय आयु और अब का आयु में अंतर कितना का है, दो का। शादी कितने वर्ष पहले हुआ था, छः वर्ष, इस दो से छः को कटाएंगे तो तीन आ गया। अब पूछा है, जिसका पूछेगा तो पुत्र की वर्तमान आयु क्या होगा, तो पुत्र का एक है, तीन से गुणा कर देंगे तो तीन वर्ष आ गया। तो पुत्र के वर्तमान आयु कितना हो जाएगा, तीन वर्ष हो जाएगा। तो स्क्रीनशॉट लीजिए, बढ़ते हैं आगे, देखेंगे अब अगला क्वेश्चन। ये एल आई सी दो हज़ार दस का क्वेश्चन है पूछा हुआ।